नमस्कार, मैं हूं ANUPAM ANOOP, आप देख रहे हैं the Khabardar news. Vidisha जिले के गंजबासौदा में इन दिनों डॉक्टर वेदांती के मुखारबिंद से राम कथा का आयोजन किया जा रहा है। डॉक्टर वेदांती ने कथा के माध्यम से बताया कि मानव जीवन प्राप्त करके भी अगर हम भवसागर पार करने का प्रयत्न नहीं करें तो हम स्वयं अपनी आत्मा के दुश्मन हैं, क्योंकि मानव जन्म कई योनियों के भ्रमण के बाद प्राप्त होता है। इसलिए मानव जीवन प्राप्त होने पर हमें परमात्मा में स्वयं के विलय के लिए भी प्रयास करना चाहिए। कलयुग में राम नाम जन्म से लेकर मृत्यु तक रहता है। कथा के प्रथम दिन अवधपुरी राम जन्मभूमि की कथा सुनाई गई और कथा में जैसे ही राम जन्म हुआ वैसे ही समस्त उपस्थित जन समुदाय झूम उठा, नाचने गाने लगा। अयोध्या में राम जन्म पर बधाई गाई गई। डॉक्टर वेदांती ने बताया कि शरीर नश्वर है, आत्मा जिस प्रकार व्यक्ति कपड़े बदलते हैं उसी प्रकार शरीर बदलता है। इसलिए आत्मा को परमात्मा में विलय के लिए इस पृथ्वी पर श्री राम नाम ही सबसे बड़ा और सबसे सूक्ष्म मार्ग है। महाराज ने व्यासपीठ से बताया कि कलयुग में राम नाम के उच्चारण मात्र से ही भव सागर को पार किया जा सकता है। अधिक जानकारी के लिए आइए देखते हैं VIDISHA से हमारे रिपोर्टर ASHISH SAHELE की ये रिपोर्ट। देखते रहिए the Khabardar news.
पता नहीं कहां से बच्चा ले आए, बच्चा जन्मता तो रोता नहीं, तो भगवान ने रोना शुरू किया। सुने बचन सुजाना रोदन ठाना, सुनी बचन गुरुर्देव महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरु।
खबरदार हिंदी NEWS चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।